कहानी की शुरुआत में ही हम Karnan नाम के एक लड़के को देखते हैं जो कि तमिलनाडु के एक छोटे से गांव में रहता है। और Karnan जिस गांव में रहता है उस गांव में नीची जाति के लोग रहते थे और उन्हीं के पास के गांव में ऊंची जाति के लोग रहते थे। और ये देखा जाता है कि ऊंचे जाति वाले गांव के बस स्टॉप में हमेशा बस रुका करती थी, लेकिन Karnan के गांव के सामने कोई बस स्टॉप ही नहीं था और इसीलिए उसके गाँव वालों को बस पकड़ने के लिए बहुत दूर चलकर पास के गाँव के बस स्टॉप में जाना पड़ता था और वहीं से ही उन्हें बस लेना पड़ता था। लेकिन ये भी उस गांव के लोगों को पसंद नहीं था और इस बात को लेकर आए दिन दोनों गांव वालों में झगड़ा होता रहता था। कहानी की शुरुआत में ही हम देखते हैं कि सड़क के बीच एक छोटी सी बच्ची तड़प तड़प कर अपनी जान दे देती है, लेकिन कोई भी बस या गाड़ी वहाँ पर नहीं रुकती और ना ही तो उस बच्चे की मदद करते हैं। और इसके बाद कहानी कुछ साल आगे जाती है और हम ये देखते हैं कि Karnan के गाँव में एक फेस्टिवल चल रहा था और यहाँ पर हम देखते हैं कि एक मछली की पूजा की जाती है और फिर इस मछली को बहुत ऊंचाइयों से तालाब में फेंका जाता है और जो भी इस गांव के बहुत पुरानी एक तलवार से इस मछली को तालाब में गिरने से पहले ही काट सकेगा वो इस गांव का सबसे बड़ा आदमी बन जाएगा और वो तलवार भी उसी आदमी की होगी। और पिछले कई सालों से ये काम कोई भी नहीं कर पा रहा है और इस साल Karnan ये काम करने के लिए आगे आता है और ये देखा जाता है कि वो उस मछली को काटने में और ये देखकर सारे गांव वाले बहुत खुश होते हैं और वो तलवार भी Karnan की हो जाती है और वो अब इस गांव में सबसे बड़ा बन जाता है। इसके बाद कुछ दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि Karnan अपने दादाजी के साथ सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स से एक ओपन सिलेक्शन कैंप में पार्टिसिपेट करता है। लेकिन Karnan के दादाजी को इस बात का डर लगा रहता है कि Karnan के गुस्से के वजह से शायद गवर्नमेंट सर्विस करने का ये मौका उसके हाथ से ना निकल जाए। जो भी हो, Karnan की कंपटीशन अच्छी जाती है और फिर वो जब बस से अपने गांव लौट रहा था तब Karnan के गांव में ही रहने वाली द्रौपदी नाम की एक लड़की के साथ उन लोगों की मुलाकात होती है और ये देखा जाता है कि द्रौपदी और Karnan एक दूसरे को पसंद करते थे। इसके बाद Karnan को ये पता चलता है कि द्रौपदी ने उन लोगों के गांव की नहीं बल्कि दूसरे गांव की टिकट ली है, क्योंकि बस तो उन लोगों के गांव में रुकती ही नहीं। और ये देखकर Karnan को बहुत गुस्सा आता है और जब उन लोगों का गांव आ जाता है तो वो कंडक्टर को बोलता है कि बस रोके, लेकिन कंडक्टर उसकी बात नहीं सुनता और इस बात पर उन लोगों में बहस शुरू होती है और फिर आखिरकार Karnan बस से छलांग लगा देता है और ये देखकर बस वहाँ पर रुकती है और Karnan के गांव में जितने भी सारे लोग थे सब यहाँ पर उतर जाते हैं। और ये देखा जाता है कि Karnan के हाथों में बहुत चोट आती है और Karnan का ये काम देखकर द्रौपदी बहुत हैरान होती है और वो जाकर Karnan से बात करती है। इसके बाद हम देखते हैं कि धीरे धीरे Karnan और द्रौपदी एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। इसके बाद एक दिन हम देखते हैं कि द्रौपदी की छोटी बहन कॉलेज जाने वाली थी। उस दिन उसकी एग्जाम था और वो कॉलेज जाने के लिए पास के गांव के बस स्टॉप में जाती है, लेकिन वहां पर मौजूद कुछ लोग उसके और उसके पिता के साथ बहुत बदतमीजी करते हैं और वो लोग उसके पिता को मारने लगते हैं। और ये बात जब Karnan और उसके गांव वालों को पता चलता है तो वो लोग वहां पर आ जाते हैं और फिर उन लोगों में मारपीट शुरू हो जाती है। और Karnan ने ऊंचे जाति के गाँव वालों के साथ मारपीट किया, इस बात से उसके खुद के गाँव वाले खुश नहीं थे क्योंकि उन्हें लगा था कि इससे उनके गाँव की नुकसान होगी। लेकिन गांव के जो मुखिया थे दुर्योधन, वो Karnan का साथ देते हैं और कहते हैं कि Karnan ने जो कुछ भी किया अपने गांव वालों के लिए ही किया है। दूसरी तरफ हम देखते हैं ये जो कुछ भी हुआ था इसके बाद द्रौपदी की छोटी बहन कॉलेज जाने से मना कर देती है, लेकिन Karnan उसे समझाता है कि उसे पढ़ना होगा और बहुत बड़ा बनना पड़ेगा और उसे ऐसे हार नहीं मानना चाहिए। इसके बाद एक दिन रात को Karnan के पिता को एक सपना आता है और उस सपने में उनकी छोटी बेटी उन्हें कहती है कि उसने अपनी बड़ी बहन के लिए पैसा जमा किया था और वो एक जगह को खोद कर देखने के लिए कहती है। और ये समझ में आता है कि कहानी की शुरुआत में ही जिस छोटे से बच्चे की मौत हुई थी वो Karnan की ही छोटी बहन थी। इसके बाद वो जब नींद से उठते हैं तो उसी जगह को खोद कर देखते हैं कि वहाँ पर कुछ पैसे रखे हुए थे और ये देखकर Karnan और उसके परिवार बहुत इमोशनल हो जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि एक दिन द्रौपदी का बड़ा भाई वरमलिया, जो कि Karnan को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था, एक दिन Karnan की बहन के बारे में उल्टा सीधा कुछ कहता है, जो बात सुनकर Karnan को बहुत बुरा लगता है और वो उस पर हाथ उठाता है। और फिर जब द्रौपदी को ये बात पता चलती है तो वो Karnan को बहुत गलत समझती है और वो Karnan से बात करना बंद कर देती है। Karnan उसे समझाने की कोशिश करता है कि आखिर क्या हुआ था, लेकिन वो उसकी कोई भी बात नहीं सुनती है और इस बात से Karnan काफी दुखी था। इसके बाद हम ये देखते हैं कि एक दिन Karnan के गांव से ही एक परिवार बस से कहीं जाने वाले थे और उनमें जो औरत थी वो प्रेग्नेंट भी थी, लेकिन एक प्रेग्नेंट औरत को देखकर भी कोई भी बस वहां पर नहीं रुकती और ये देखकर उस औरत का बच्चा काफी गुस्सा हो जाता है और वो आने वाले एक बस के ऊपर पत्थर फेंकता है, जिससे कि बस की कांच टूट जाती है। और इसके बाद ड्राइवर और कंडक्टर बस से नीचे उतरकर उन लोगों से लड़ने लगता है और वहाँ पर Karnan के दादाजी भी मौजूद थे और वो भी उन लोगों का विरोध करते हैं और तभी वो ड्राइवर और कंडक्टर मिलकर Karnan के दादाजी पर हाथ उठाते हैं और इसके बाद वहाँ पर Karnan और बाकी कुछ गांव वाले पहुँचते हैं और फिर वहाँ पर हाथापाई शुरू हो जाती है और Karnan और गांव के बाकी कुछ लोग मिलकर गुस्से में पूरा बस तोड़ देते हैं। इसके बाद ये देखा जाता है कि इस बस के जो ओनर थे वो पुलिस में कंप्लेन करते हैं और पुलिस स्टेशन से इस गांव में कुछ पुलिस ऑफिसर्स आते हैं और इस हादसे के पीछे जो कोई भी है उन लोगों को सामने आ जाने के लिए कहते हैं, लेकिन गांव वाले किसी का भी नाम नहीं लेते। और इसके बाद ये देखा जाता है कि बस ड्राइवर बस के ऊपर पत्थर फेंकने वाले उस बच्चे को पहचान लेता है और पुलिस उस बच्चे को अपने साथ लेकर जा रही थी। तभी वहाँ पर Karnan और बाकी जो कुछ लोग छुपे हुए थे वो उन लोगों के सामने आते हैं और वो पुलिस वाले उन लोगों पर हाथ उठाने लगते हैं, जिससे गांव वाले भी गुस्सा हो जाते हैं और वो लोग भी पुलिस पर हाथ उठाते हैं। और ये सब कुछ देखकर बस ओनर काफी घबरा जाते हैं और वो सीनियर पुलिस ऑफिसर को कहते हैं कि उन्हें ये दंगा फसाद नहीं चाहिए, वो गांव वालों के साथ सुलह कर लेंगे। फिर बस ओनर गांव वालों के साथ बात करते हैं और वो कहते हैं कि उन लोगों के साथ जो कुछ भी हुआ वो बहुत बुरा हुआ और अब से उनकी बस इस गांव के बस स्टॉप में जरूर रुकेगी। और ये बात सुनकर गांव वाले भी खुश होते हैं, लेकिन वो सीनियर पुलिस ऑफिसर को ये सब अच्छा नहीं लगता, बल्कि वो तो इन गांव वालों पर हाथ उठाना चाहता था, लेकिन उसकी ये इच्छा पूरी नहीं होती। इसके बाद ये देखा जाता है कि पुलिस स्टेशन से गांव से कुछ लोगों को बुलाया जाता है और ये कहा जाता है कि इस केस के कुछ पेपर्स पर उन लोगों की साइन लगेगा, लेकिन उन लोगों को बहुत देर तक पुलिस स्टेशन में बिठा कर रखा जाता है और फिर आखिरकार जब वो लोग उन लोगों से पूछताछ करते हैं तभी वो सीनियर पुलिस ऑफिसर और उसके साथ कुछ और पुलिस मिलकर उन लोगों को बेरहमी से मारते हैं। और इनमें से सभी बुजुर्ग थे और कुछ घंटे इन लोगों को मारने के बाद इन लोगों को पुलिस स्टेशन के छत पर रखा जाता है। इसके बाद Karnan और गांव वाले काफी परेशान होते हैं कि पुलिस स्टेशन गए हुए लोग अभी भी वापस नहीं आए और फिर वो कुछ लोगों के साथ पुलिस स्टेशन आता है, लेकिन पूछताछ करके भी कोई फायदा नहीं होता। और इसके बाद पुलिस स्टेशन में चाय बेचने वाला एक बच्चा Karnan को कहता है कि पिछले रात क्या हुआ था और सारी बातें सुनकर Karnan बहुत गुस्सा हो जाता है और वो और उसके साथ आए हुए गांव वाले पुलिस स्टेशन पर हमला कर देते हैं और सामने आने वाले हर पुलिस ऑफिसर को वो लोग बेरहमी से मारते हैं। और इसके बाद Karnan जाकर देखता है कि खड़ी धूप में उन बेचारे बुजुर्ग लोगों को मारकर उन लोगों ने रख दिया है। और फिर Karnan और बाकी लोग इन सारे जख्मी लोगों को अपने साथ गांव वापस लेकर जाते हैं। लेकिन गांव वालों ने भी ये समझ लिया था कि पुलिस स्टेशन में जो कुछ भी हुआ इसके बाद पुलिस चुप नहीं बैठेगी और वो लोग भी किसी भी वक्त गांव पर हमला कर सकते हैं। इसीलिए सारे गांव वाले तैयार होते हैं ताकि अगर पुलिस गांव में हमला करे तो वो लोग उन लोगों का मुकाबला कर सके। और Karnan भी सारे गांव वालों को इकट्ठा करता है और सब रात रात जाग कर गांव में पहरा देते हैं। इसके बाद Karnan के नाम पर एक लेटर आती है और जो पढ़कर ये समझ में आता है कि Karnan को पुलिस फोर्स में जॉब मिल गई है और ये उसका ज्वाइनिंग लेटर था। ये बात जानकर सभी बहुत खुश होते हैं, लेकिन Karnan इस जॉब के लिए नहीं जाना चाहता था क्योंकि वो अपने गांव वालों को इतनी बड़ी मुसीबत में अकेला छोड़कर नहीं जा सकता है। लेकिन गांव वाले और Karnan के दादाजी Karnan को समझाते हैं कि अगर Karnan एक पुलिस ऑफिसर बन जाएगा तो आगे चलकर वो अपने गांव के लिए कुछ कर सकेगा और फिलहाल के लिए गांव वाले सब कुछ संभाल लेंगे। और इस गांव से Karnan ही पहला था जिसे कोई सरकारी नौकरी मिलने वाली थी। और ना चाहते हुए भी Karnan सबकी बात मानकर अपने जॉब के लिए गांव से निकल जाता है। और Karnan के गांव से जाने के बाद ही ये देखा जाता है कि पूरी पुलिस फोर्स इस गांव के सामने आ जाती है। और पहले तो गांव वाले पुलिस के सामने शांति कायम रखते हैं और कहते हैं कि वो उन लोगों के साथ नहीं लड़ना चाहते हैं। और ये बात देखकर बाकी पुलिस ऑफिसर भी ये समझते हैं कि यहाँ से फिलहाल चले जाना ही अच्छा होगा। लेकिन वही सीनियर पुलिस ऑफिसर जो कि पहले भी यहाँ पर आ चुका है वो इस बात के लिए तैयार नहीं होता और उसके वजह से ही गांव वाले और पुलिस फोर्स के बीच दंगा फसाद शुरू हो जाती है। और पुलिस फोर्स के पास ज्यादा पावर थी और धीरे धीरे पुलिस गांव वालों पर भारी पड़ने लगते हैं और वो बूढ़े बच्चे औरतें सबको मारने लगते हैं। और ये सब कुछ देखकर Karnan के दादाजी को भी बहुत गुस्सा आता है और वो इन सबको रोकने के लिए खुद के ऊपर तेल छिड़क कर आग लगा देते हैं और सारे पुलिस ऑफिसर्स के सामने आ जाते हैं और उन्हें देखकर सब पीछे हटने लगते हैं और सबके आंखों के सामने वो जल कर वहीं पर ही मर जाते हैं। ये देखकर गांव वालों को बहुत बुरा लगता है और वो लोग अपना हौसला हार जाते हैं और पुलिस उन लोगों पर फिर से हमला करती है और गांव वालों को बचाने के लिए कोई भी नहीं था। इसके बाद हम देखते हैं कि उस गांव में ही रहने वाला एक छोटा सा बच्चा, उसके पास एक घोड़ा था। वो मौका देखकर वो घोड़ा लेकर वहाँ से भाग जाता है और Karnan के पास पहुँचता है, क्योंकि Karnan तभी भी ज्यादा दूर नहीं गया था और वो Karnan को सारी बातें बताता है। इसके बाद Karnan को बहुत गुस्सा आता है और वो उसी घोड़े पे बैठकर Karnan के पास जो तलवार थी उसे लेकर गांव में वापस जाता है और वहां पर जाकर वो पुलिस ऑफिसर्स के साथ लड़ने लगता है और लड़ते हुए वो फाइनली उसी सीनियर पुलिस ऑफिसर के पास पहुंचता है जिसके वजह से ये सब कुछ शुरू हुआ है और वो उस पुलिस ऑफिसर को बंदी बना लेता है। इसके बाद Karnan उस सीनियर पुलिस ऑफिसर को अपने साथ एक कमरे में लेकर जाता है और कमरे का दरवाजा बंद कर देता है और इसके बाद Karnan और उस पुलिस ऑफिसर के बीच मारपीट होती है और वो पुलिस ऑफिसर Karnan के गांव वालों को लेकर बहुत बुरी बुरी बातें कहता है और ये बातें सुनकर Karnan को बहुत गुस्सा आता है और वो उसी पुलिस ऑफिसर को वहाँ पर जान से मार डालता है और इसके लिए Karnan को अरेस्ट कर कर लेकर जाया जाता है और Karnan को बहुत मारा भी जाता है और Karnan के गांव वाले Karnan को सपोर्ट करते हैं और उसे बचाने के लिए प्रोटेस्ट भी करते हैं। लेकिन इसके बाद ये देखा जाता है कि Karnan को दस साल की सजा हो जाती है और दस साल सजा काटने के बाद Karnan जब गांव वापस आता है तो ये देखा जाता है कि अब Karnan के गांव में भी एक बस स्टॉप है और Karnan जिस बस में आता है वो बस इस बस स्टॉप में रुकता है और Karnan गांव में आकर देखता है कि गांव में अब काफी तरक्की हो चुकी है। गांव के जो सारे बच्चे थे वो अब पढ़े लिखे थे, लेकिन गांव के जो बुजुर्ग थे पुलिस के साथ उस लड़ाई के दौरान वो लोग अब काफी बीमार रहते थे। इसके बाद हम देखते हैं कि गांव वाले Karnan के दादाजी को श्रद्धांजलि देने के लिए गांव के बीचों बीच एक दीवार पर उनकी एक बड़ी सी तस्वीर बनाया था और अपने दादाजी की ये तस्वीर देखकर Karnan बहुत इमोशनल हो जाता है। और इसके बाद हम देखते हैं कि सारे गांव वाले Karnan के वापस आ जाने की वजह से काफी खुश थे और सब मिलकर सेलिब्रेट करते हैं और Karnan भी काफी खुश था। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।